क्रिटिकल केयर ब्लॉक यानी गहन देखभाल उन रोगियों के लिए आपातकालीन उपचार प्रदान करना, जिन्होंने बड़े आघात, सर्जरी या अचानक गंभीर बीमारी का अनुभव किया हो। गंभीर रूप से बीमार या घायल लोगों की देखभाल के लिए क्रिटिकल केयर सेंटर बनाए जाते हैं, जिनमें आईसीयू होता है, जिनमें विशेषज्ञ डॉक्टरों की टीम 24 घंटे देखभाल करती है। खास तौर पर दिल का दौरा पड़ने पर, दिल की धड़कन रुकने पर, किडनी खराब होने पर, अत्यधिक रक्त बहने पर, गंभीर चोटें, दुर्घटनाओं, गोलीबारी से, करंट लगने से ऐसी प्रॉब्लम्स होने पर क्रिटिकल केयर सेंटर ब्लॉक विशेष भूमिका निभाते हैं। जम्मू कश्मीर प्रदेश में यह सुविधा बड़े तथा निजी अस्पतालों में ही संभव है। दूर दराज के या आसपास के ज़िलों की बात करें तो ऐसे गंभीर रोगियों को जम्मू या कश्मीर में बड़े अस्पतालों में रेफ़र कर दिया जाता है, लेकिन अब राजकीय मेडिकल कॉलेज और ज़िला अस्पतालों में क्रिटिकल केयर ब्लॉक बनने से गंभीर मरीजों को राहत मिलेगी और अस्पतालों से लोड भी कम होगा, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहली बार तेरह अस्पतालों में एक साथ क्रिटिकल केयर ब्लॉक बनाने के लिए Ayushman Bharat health infrastructure mission और कोविड 10 इमरजेंसी रिस्पांस और हेल्थ सिस्टम फ़ेज़ टू के तहत इन ब्लॉक का नींव पत्थर रखा है। इस समय प्रदेश में गंभीर मरीजों के उपचार में बड़ी समस्या क्रिटिकल केयर ब्लॉक का न होना है। मेडिकल कॉलेजेस में आईसीयू बने हैं, लेकिन आईसीयू वार्ड सीमित होने से बिस्तर न मिलने से मरीजों को प्राइवेट हॉस्पिटल्स में महँगे इलाज के लिए विवश होना पड़ता है। अब 750 नए बिस्तर से समस्या का समाधान होगा। एक तरफ अच्छी बात यह है कि यह ब्लॉक राजकीय medical college Jammu, Jhelum valley medical college Srinagar, राजकीय मेडिकल कॉलेज बारामूला, राजकीय मेडिकल कॉलेज राजौरी, राजकीय मेडिकल कॉलेज कठुआ, जिला अस्पताल बड़गाम, जिला अस्पताल शोपियां, जिला अस्पताल कुलगाम, जिला अस्पताल पुलवामा, जिला अस्पताल रियासी, जिला अस्पताल पुंछ, जिला अस्पताल कुपवाड़ा और प्राथमिक चिकित्सा केंद्र सोनमर्ग में बन रहे हैं। इनमें 750 बिस्तरों की क्षमता होगी। जम्मू और जिला अस्पताल बड़गाम के केंद्र 100-100 बिस्तरों की क्षमता वाले होंगे, जबकि अन्य सभी की क्षमता 50-50 बिस्तर की होगी। क्रिटिकल केयर ब्लॉक बनने से भविष्य में ग्रामीण क्षेत्रों के मरीजों को मेडिकल कॉलेज का रुख नहीं करना पड़ेगा। इन ब्लॉक का निर्माण उस समय हो रहा है जब कुछ दिन पूर्व ही जम्मू के विजयपुर में भी प्रधानमंत्री ने एम्स का उद्घाटन किया, जिसमें 190 बिस्तर क्रिटिकल केयर के हैं।
प्रदेश के मरीजों को दूसरे जिलों तक पहुंचने में घंटों लग जाते हैं। ऐसे में जब हर दूसरे ज़िले में गंभीर मरीजों के उपचार की व्यवस्था होगी तो समय पर उपचार की संभावना बढ़ जाएगी। लेकिन अब सरकार का दायित्व बनता है कि इन ब्लॉक का नींव पत्थर रखने के साथ साथ इनका निर्माण भी समय पर पूरा करवाया जाए।